खबर चतिस गड़ के बलरामपूर जिले से है जहां राजपूर में शनिवार रात साड़े आठ बजे लड़ुआ गाउं के पास एक तीज रफ्तार स्कॉर्पियो पलटते हुए पानी से भरे डबरी में जागुसी हाथसे में साथ लोगों की जान चली गई है जबकि चालक गंभी रूप से खायल है वहीं स्कॉर्पियो सवार एक और यूवक का शव देर राट डबरी से निकाला गया बता दें कि जिस दबरी में स्कॉर्पियो घुसी वो जाड़ियों से घेरी थी उसमें करीब 10 फीट पानी भरा हुआ था हाथसे के बाद गाड़ी के सभी गेट लॉक हो गए कांच भी बंद थे जिससे कोई बाहर नहीं निकल सका सिर्फ ड्राइबर के गेट कांच खुला था जिसे लोगों ने खिड़की से खीच कर बाहर निकाला वहीं गटना की सूचना पुलिस को दी गई मौके पर पुलिस पहुँचकर डबरी में डूबी स्कॉर्पियो को जीसी बी की मदद से बाहर निकाला अस्थानी और लोगों की मदद से सभी को राजपूर से लाया गया जहां छे लोगों को डॉक्टरों ने जहांच के बाद मृत खुशित कर दिया जनगारी का नुसार सभी दिवाली मना कर राजपूर से कुस्मी जा रहे थे